हेलो एवरीवन, वंस अगेन आपका स्वागत है यू बॉर्न एकेडमी में। आज के इस वीडियो में हम chemistry के 25 most important question answer को डिस्कस करेंगे, जो कि विभिन्न परीक्षाओं में पूछे गए हैं और आपकी आने वाली जो विभिन्न परीक्षाएं हैं उनके लिए महत्वपूर्ण होंगे। जिसने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको पूरी वीडियो मिलते रहे। चलिए शुरू करते हैं। Question first, an atomic clock is based on transistor in. एक परमाणु घड़ी किसके संक्रमण पर आधारित होती है? ठीक है, तो आपके लिए यहाँ पर डिफरेंट मेटल एटम के एग्जाम्पल दिए गए हैं। पहला ऑप्शन है सीजियम, दूसरा ऑप्शन है मैग्नीशियम, तीसरा ऑप्शन है सोडियम, चौथा ऑप्शन है एल्यूमिनियम। तो करेक्ट ऑप्शन क्या है इसका? फर्स्ट, सीजियम। जो परमाणु घड़ी है उसमें किसके संक्रमण पर यह निर्धारित की जाती है? Caesium metal atom. चलिए आगे बढ़ते हैं। Question number two, which are the following metals does not react with water to produce hydrogen? निम्न में से कौन सी धातुएं का निर्माण करने के लिए जल के साथ अभिक्रिया नहीं करता है? ठीक है, आपको यहाँ डिफरेंट मेटल एटम है। अगर इन मेटल एटम को अगर हम वाटर से रिएक्ट कराएंगे तो किस मेटल एटम से हाइड्रोजन गैस नहीं निकलेगी, ये आपके लिए क्वेश्चन है। तो पहला है ऑप्शन पोटेशियम, दूसरा है सोडियम, तीसरा लिथियम, चौथा कैडमियम। देखो इंग्लिश भी वही होगी, इनकी हिंदी भी वही होगी, तो इसलिए हमने केवल इंग्लिश नेम लिखे हुए हैं। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा, देखो पोटेशियम बहुत ज़्यादा रिएक्टिव है, first group alkali metal atom है, तो ये हाइड्रोजन गैस देगा, सोडियम भी हाइड्रोजन गैस देगा, लिथियम भी हाइड्रोजन गैस देगा, बट कैडमियम, कैडमियम सीडी, तो सीडी क्या होगा, हाइड्रोजन गैस रिलीज नहीं करेगा, क्योंकि ट्रांजिशन मेटल एटम है तो इसकी रिएक्टिविटी क्या होती है, बहुत कम। Question number three, one of the constituent of tear gas is, आंसू गैस का एक घटक है। पहला ऑप्शन आपके लिए इथेनॉल, दूसरा मीथेन, तीसरा क्लोरोपिक्रिन, चौथा ईथर। तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या होगा, ऑप्शन नंबर थ्री क्लोरोपिक्रिन। ठीक है, आंसू गैस टीयर गैस में आ, मिलाया जाता है। Question number four, substances used as an antifreeze in radiator of automobiles is, वाहनों के रेडिएटर में हिम निरोधी के रूप में प्रयुक्त पदार्थ है। ठीक है, आपने देखा सुना होगा कि ऑटोमोबाइल्स होते हैं तो उसमें कूलिंग एजेंट मिलाया जाता है, तो रेडिएटर में कुछ हिम एंटीफ्रीज सॉल्यूशन मिलाया जाता है। तो ये जो यहाँ पर डिफरेंट ऑप्शन दिए गए हैं तो उनमें से क्या है, तो पहला ऑप्शन है मिथाइल अल्कोहल एंड जल वाटर एच टू ओ, दूसरा ऑप्शन आपके लिए मिथाइल अल्कोहल, तीसरा ऑप्शन आपके लिए methyl alcohol and H two O water, चौथा ऑप्शन आपके लिए इथाइल अल्कोहल। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो क्या होगा हमारे पास, इथाइल अल्कोहल एंड वाटर। ठीक है, कौन सा ऑप्शन है हमारे लिए, ऑप्शन नंबर थ्री। तो इथाइल अल्कोहल और जल का निर्माण किया, जल के विलयन का योग हिम निरोधी के रूप में किया जाता है। Question five, which of the following metals form an amalgam with other metals. निम्न में से कौन सी धातुएं अन्य धातुओं के साथ अमलगम का निर्माण करती हैं? आपने नाम सुना होगा, ठीक है, जिंक अमलगम है, मैग्नीशियम अमलगम है, या कोई अन्य धातुओं के साथ अमलगम सुना होगा, तो उसमें से एक धातु कौन सी पाई जाती है, दूसरा उस दूसरा तो उस धातु के अमलगम पाया जाएगा। तो इसमें से कौन सी धातु है जो अमलगम के निर्माण में सहायक है? तो पहला ऑप्शन लेड, दूसरा ऑप्शन सोडियम, तीसरा ऑप्शन मरकरी, चौथा ऑप्शन जिंक। तो करेक्ट ऑप्शन क्या होगा इसका? मरकरी। ठीक है, तो मरकरी लिक्विड अवस्था में पाया जाने वाला धातु है, तो ये अमलगम के रूप में यूज किया जाता है। जैसे जिंक अमलगम का तो उसमें क्या होगा, एक जिंक होगा और दूसरा क्या होगा उसमें एच जी मरकरी होगा। तो ये इस ढंग से इसको बनाया जाता है। Question number six, the three elements most needed in common fertilizers are. ऐसे तीन तत्व जिनकी सामान्य उर्वरकों में सर्वाधिक आवश्यकता होती है। तो तीन एलिमेंट तो कौन कौन से होंगे? पहला ऑप्शन आपके लिए nitrogen phosphorus and pot nitrogen potassium and phosphorus. तीसरा ऑप्शन आपके लिए सल्फर फॉस्फोरस एंड सोडियम। तीसरा ऑप्शन है कैल्शियम फॉस्फोरस एंड पोटेशियम। चौथा ऑप्शन है फॉस्फोरस सोडियम एंड नाइट्रोजन। तो इसके लिए जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो क्या आपके लिए आपका, देखो इसमें क्या होता है एनपीके, ठीक है, नाइट्रोजन फॉस्फोरस एन फॉस्फोरस हो गया, पी का मतलब पोटेशियम, पी एन पी के ये सिंबल है मतलब, तो नाइट्रोजन हो गया, फॉस्फोरस हो गया और पोटेशियम हो गया, ठीक है। तो तीन एलिमेंट है जो फर्टिलाइजर में यूज किए जाते हैं सबसे ज्यादा मात्रा में। तो इसमें से ऑप्शन देख लीजिए कौन सा है, नाइट्रोजन, पोटेशियम और फॉस्फोरस। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट होगा जो सबसे ज्यादा फर्टिलाइजर में पाए जाने वाले तत्व हैं, nitrogen, phosphorus and potassium, NPK. Question number seven, an atomic pile is used for, परमाणु पाइल का प्रयोग किया जाता है, ठीक है। तो आपके लिए ऑप्शन है एक्सरे के निर्माण में, प्रोड्यूसिंग एक्सरे, दूसरा ऑप्शन आपके लिए परमाणु विखंडन करवाने में, कंडक्टिंग न्यूक्लियर फ्यूजन, तीसरा ऑप्शन आपके लिए ताप परमाणु विखंडन करवाने में, कंडक्टिंग थर्मोन्यूक्लियर फ्यूजन फ्यूजन, चौथा ऑप्शन आपके लिए परमाणु के को त्वरित करने में, एक्सेलरेशन एक्सेलरेटिंग एटम्स। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन है वो है हमारे पास परमाणु विखंडन करवाने में, ठीक है। तो परमाणु विखंडन करवाने में, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर सेकंड क्या होगा, कंडक्टिंग न्यूक्लियर फ्यूजन, ठीक है। तो परमाणु विखंडन करवाने में इसका उपयोग किया जाता है एटॉमिक पाइल में। Question number eight, the substance which does not expand on going from liquid state to solid state is, वह पदार्थ जो तरल अवस्था से ठोस अवस्था में पाए जाने पर, ठोस अवस्था में जाने पर नहीं फैलता है, ठीक है। तो कुछ मेटल की प्रॉपर्टी होती हैं, ज़्यादातर जो मेटल या जो भी धातु होती हैं, सब्सटेंसेस होते हैं, पदार्थ होते हैं, वो ठोस अवस्था से द्रव अवस्था में आएगा तो उसका आयतन बढ़ता है, मतलब फैलते हैं, फैलते हैं का अर्थ क्या है, उसका आयतन बढ़ता है। बट यहाँ पर एक ऑप्शन ऐसा है जिसका आयतन नहीं बढ़ता है, ठीक है, तो उसमें कोई भी परिवर्तन नहीं आता है, तो वो आपसे पूछा गया। पहला वाटर, तो ये सही नहीं आंसर है। दूसरा टाइप मेटल, तो यही क्या होगा इसका करेक्ट ऑप्शन होगा, ठीक है। सेकंड वन टाइप मेटल, तो टाइप मेटल ऐसा पदार्थ है जो तरल अवस्था यानी लिक्विड स्टेट में आने पर उसमें कोई भी चेंजेस नहीं आता है, उसमें कोई परिवर्तन नहीं आएगा।
Question nine, the fundamental particles present in the nucleus of the atoms are. किसी परमाणु के नाभिक में मौजूद मौलिक कण होते हैं। ठीक है, याद रखिएगा क्या क्या ऑप्शन आपके लिए, इलेक्ट्रॉन एंड प्रोटॉन, दूसरा ऑप्शन है प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन, तीसरा ऑप्शन है इलेक्ट्रॉन एंड न्यूट्रॉन, चौथा ऑप्शन है न्यूट्रॉन एंड इलेक्ट्रॉन। देखो जो एटम है, एटम के तीन फंडामेंटल पार्टिकल होते हैं, एक प्रोटॉन होता है, दूसरा न्यूट्रॉन होता है, तीसरा इलेक्ट्रॉन होता है। बट आपको याद होगा जो इलेक्ट्रॉन होता है वो इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के चारों ओर घूमते हैं। जो इलेक्ट्रॉन होगा वो इलेक्ट्रॉन क्या होता है, न्यूक्लियस यानी जो केंद्रक है, नाभिक है, उसके चारों तरफ घूमते हैं। ठीक है, घूमने बाहर होते हैं मतलब। जबकि ये पूछ क्या रहा है, नाभिक में पूछ रहा है, नाभिक के अंदर। तो नाभिक के अंदर क्या होगा, पी प्लस एन, क्या होते हैं, प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन, ये नाभिक के अंदर पाए जाने वाले तत्व हैं। तो ऑप्शन कौन सा होगा, option number second, proton and neutron. ठीक है, तो नाभिक के अंदर पाए जाने वाले तत्व होंगे। Question number ten, bleaching action of moist sulphur dioxide is because of its. नम, मॉइस्ट का मतलब क्या होता है, नम, नमी वाला। तो नम सल्फर डाइऑक्साइड की विरंजन क्रिया इसके डैश कारण होती है, यानी किसके कारण होती है, इसके कारण होती है। तो ऑप्शन है आपके लिए पहला क्षारीय गुण, बेसिक प्रॉपर्टीज, अपचयन गुण, रिड्यूसिंग प्रॉपर्टी, अपचायक गुण, ऑक्सीडाइजिंग प्रॉपर्टी, अम्लीय गुण, एसिडिक प्रॉपर्टी। ठीक है, तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या होगा, अपचयन गुण, यानी जो रिड्यूसिंग प्रॉपर्टी है, ऑप्शन नंबर सेकंड। तो रिड्यूसिंग प्रॉपर्टी के बेस पर सल्फर डाइऑक्साइड का विरंजन का गुण पाया जाता है। आपने देखो इसको सल्फर डाइऑक्साइड का यूज किया जाता है, ठीक है, विरंजन के लिए, ठीक है, कलरिंग करने के लिए, ब्लीचिंग करने के लिए। तो ये किसके बेस पे है, अपचयन गुण या reducing property. Question number eleven, which of the which of the following gases will diffuse out of the of football bladder most quickly. Football bladder से निम्न में से कौन सी गैस सर्वाधिक तीव्रता से बाहर निकलेगी? तो यहाँ पर अलग अलग गैसों के नाम दिए गए हैं, तो ये इनमें से कौन सी गैस है, अगर हम फुटबॉल के ब्लैडर में उसको भर दें, फुटबॉल में उस गैस को भरा जाएगा तो कौन सी गैस सबसे जल्दी बाहर निकलेगी? पहला ऑप्शन आपके लिए हीलियम है, दूसरा ऑप्शन नाइट्रोजन है, तीसरा ऑप्शन हाइड्रोजन है, चौथा ऑप्शन ऑक्सीजन है। देखो हमने इसकी हिंदी नहीं लिखा है क्योंकि इसका हिंदी नाम भी हीलियम का हीलियम ही होगा, नाम है ना खाली, तो सब्सटेंस के नाम है तो इनका नाम भी वैसे लिखा जाएगा। ठीक है, तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो क्या होगा, ऑप्शन नंबर थर्ड हाइड्रोजन, क्योंकि हाइड्रोजन सबसे हल्की गैस है। तो हाइड्रोजन क्या होगा, फुटबॉल के ब्लैडर में से निक-, आसानी से निकल जाएगी, यानी जिसका साइज जितना छोटा होगा तो वो गैस उतनी जल्दी बाहर निकलेगी। Question number twelve, which of the following alkali metals has highest specific heat. निम्न में से किन क्षार धातुओं में सर्वाधिक विशिष्ट ऊष्मा पाई जाती है? तो आपके लिए ऑप्शन है पहला लिथियम, दूसरा पोटेशियम, तीसरा सीजियम, चौथा सोडियम। तो करेक्ट ऑप्शन क्या होगा इसका, ऑप्शन नंबर फर्स्ट लिथियम। तो लिथियम ऐसा मेटल एटम है, अल्कली मेटल एटम है जिसकी स्पेसिफिक हीट सबसे ज्यादा होती है।
Question number thirteen, which variety of coal contains a recognizable traces of the original plant materials. ठीक है, कोयले के किस प्रकार में मूल पादप पदार्थों के स्वीकार करने योग्य निशान पाए जाते हैं? ठीक है, तो पहला ऑप्शन आपके पास एंथ्रासाइट, दूसरा पीट, तीसरा लिग्नाइट, चौथा बिटुमिन। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो क्या होगा? पीट। ठीक है, तो कोयले, कौन सा कोयला? पीट कोयले के प्रकार में मूल पादपों के स्वीकार करने योग्य निशान पाए जाते हैं। तो पीट इसका क्या है? Correct option. Question fourteen, charcoal is used in water treatment as an a. ठीक है, चारकोल का उपयोग वाटर के ट्रीटमेंट में किया जाता है। सुनिएगा, जल उपचार में चारकोल का प्रयोग किस रूप में किया जाता है? तो चारकोल के यहाँ पर देखो कौन से ऑप्शन सही है। पहला है ब्लैक सॉल्वेंट की तरह, स्कंदन कोगुलेंट की तरह, शोषक एब्जॉर्बेंट की तरह, अधिशोषक एड्जॉर्बेंट की तरह। देखो दोनों ऑप्शन एक जैसे लग रहे हैं आपको, एब्जॉर्प्शन और एड्जॉर्प्शन। एड्जॉर्प्शन जो होता है, एड्जॉर्बेंट, एड्जॉर्प्शन जो होता है वो सरफेस पे ना होता है, सरफेस पे जो घटना होती है वही वाला होगा। एब्जॉर्बेंट, एब्जॉर्प्शन क्या होता है? ये बल्क फिनोमेना है, ठीक है, ये मतलब यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड होता है। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो क्या होगा? एड्जॉर्बेंट। यानी चारकोल होता है, चारकोल क्या कहता है, जो वाटर में गंदगी होती है उनको अपनी सरफेस पे एड्जॉर्ब कर लेता है, अवशोषित कर लेता है, अधिशोषित, अधिशोषण कर लेता है मतलब। Question fifteen, the ratio of pure gold in eighteen carat gold is, अठारह कैरेट सोने में शुद्ध सोने की मात्रा होती है। पहला ऑप्शन आपके लिए सिक्सटी परसेंट, दूसरा सेवेंटी फाइव परसेंट, तीसरा एटी परसेंट, चौथा नाइन्टी परसेंट। तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या होगा? यानी एटी, एटीन कैरेट का गोल्ड होगा तो उसमें सेवेंटी फाइव परसेंट प्योरिटी होगी। Question sixteen, the main constituent of biogas is, biogas का मुख्य घटक क्या है? पहला ऑप्शन आपके लिए ऑक्सीजन, दूसरा ऑप्शन आपके लिए मीथेन, तीसरा ऑप्शन आपके लिए इथेन, चौथा ऑप्शन आपके लिए मिथाइल अल्कोहल। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो क्या होगा? मीथेन। मीथेन है जो बायोगैस में पाया जाता है। फॉर्मूला क्या है इसका? सी एच फोर। तो मीथेन गैस बायोगैस का मेन कंस्टिट्यूएंट है, composition. Question number seventeen, which of the following is used as a moderator in nuclear reactor. निम्न में से किसका प्रयोग परमाणु भट्टियों में मंदक के रूप में किया जाता है? याद रखिए किसके लिए मॉडरेटर की तरह इसका यूज किया जाता है। पहला आपके लिए रेडियम, दूसरा ऑर्डिनरी वाटर सामान्य जल, तीसरा ग्रेफाइट, चौथा थोरियम। तो सेवनटीन का जो करेक्ट आंसर होगा वो क्या होगा हमारे पास? ग्रेफाइट। ग्रेफाइट की छड़ होती है जिसका उपयोग न्यूक्लियर रिएक्टर में मंदक मॉडरेटर की तरह यूज किया जाता है। Question number eighteen, soap is prepared by boiling caustic soda with, साबुन का निर्माण कॉस्टिक सोडा को किसके साथ उबालकर किया जाता है? एक तो कॉस्टिक सोडा हो गया, तो दूसरा क्या होगा?
ऑप्शन आपके लिए अल्कोहल, ग्लिसरीन, फैट्स और केरोसिन ऑयल। तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन होगा वो क्या हमारे पास फैट्स, वसा, यानी वसी अम्लों को कॉस्टिक सोडा के साथ हीट करते हैं तो सेपोनिफिकेशन प्रोसेस के थ्रू साबुन बनाए जाते हैं। Question number 19, bronze is an alloy of, कांस्य धातु, कांस्य मिश्र धातु है। ब्रॉन्ज किसकी अलॉय होगी? पहला कॉपर एंड जिंक, दूसरा कॉपर एंड टिन, तीसरा कॉपर एंड आयरन, चौथा टिन एंड जिंक। तो करेक्ट ऑप्शन क्या है इसका? कॉपर एंड टिन, ठीक है, copper and tin, C U और T I, tin S N, ठीक है। तो कॉपर और टिन का कंपोजिशन एस एन हो गई, तो सी यू और एस एन का कंपोजिशन क्या कहलाता है? ब्रॉन्ज कहलाता है। Question number 20, the process by which milk is converted to curd is called, वह प्रक्रिया जिससे दूध दही में बदलता है। पहला ऑप्शन आपके लिए किण्वन फर्मेंटेशन, दूसरा आपके लिए है अपगलन रेटिंग, तीसरा ऑप्शन आपके लिए वसंतीकरण वर्नलाइजेशन, चौथा ऑप्शन आपके लिए पास्तुतीकरण पाश्चराइजेशन। तो करेक्ट ऑप्शन क्या होगा? फर्मेंटेशन, यानी फर्मेंटेशन के थ्रू दूध किसमें बदल जाता है? दही में। Question number 21, milk is a natural, दूध एक डैश, दूध एक प्राकृतिक डैश है। क्या है इनमें से ऑप्शन आपको करेक्ट करना है। पहला विलयन सॉल्यूशन, दूसरा पायसन इमल्सन, तीसरा निलंबन सस्पेंशन, चौथा मिक्सचर मिश्रण। तो दूध क्या होगा? एक इमल्सन का एग्जाम्पल है, ठीक। दूध क्या है? एक इमल्सन के अंतर्गत इसको रखा जाता है। लिक्विड इन लिक्विड वाला जो सॉल्यूशन था उसे हम इमल्सन बोलते हैं। लिक्विड का लिक्विड में कोलोइडल सॉल्यूशन को हम इमल्सन बोलते हैं, तो दूध इमल्सन के अंदर आता है। Question number 22, which of the following is used to remove rust stain on cloth. निम्न में से किसका प्रयोग कपड़ों पर से जंग का दाग हटाने के लिए किया जाता है? पहला ऑप्शन आपके लिए लाइम चूना, दूसरा पेट्रोल, तीसरा केरोसिन मिट्टी का तेल, चौथा ऑक्जेलिक एसिड सॉल्यूशन। तो 22 का करेक्ट ऑप्शन क्या होगा? ऑक्जेलिक एसिड सॉल्यूशन का यूज किसके लिए किया जाता है? कपड़ों पर से लगे जो जंग का दाग होता है उसको हटाने के लिए, ठीक है। तो ऑक्जेलिक एसिड का करेक्ट आंसर होगा। Question number 23, the natural source of hydrocarbon is, hydrocarbon का प्राकृतिक स्रोत क्या है? तो आपके लिए पहला ऑप्शन है कोयला, कोल, दूसरा ऑप्शन आपके लिए कार्बोहाइड्रेट, तीसरा ऑप्शन है कच्चा तेल, क्रूड ऑयल, चौथा ऑप्शन आपके लिए बायोमास, जैवभार। तो जो हाइड्रोकार्बन होते हैं ये किसके साथ पाए जाते हैं? क्रूड ऑयल के साथ पाए जाते हैं। तो क्रूड ऑयल, कच्चा तेल के साथ हाइड्रोकार्बन मुख्य रूप से प्राकृतिक रूप से पाए जाते हैं। Question number 24, Which of the following is used to restore the colour of old oil paintings? निम्न में से किसका प्रयोग पुराने तेल चित्रों के रंगों को वापस लाने के लिए किया जाता है? तो पहला ऑप्शन आपके लिए ओजोन, दूसरा ऑप्शन बेरियम पेरोक्साइड, तीसरा ऑप्शन हाइड्रोजन पेरोक्साइड, चौथा ऑप्शन सोडियम पेरोक्साइड। तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या होगा? हाइड्रोजन पेरोक्साइड। तो हाइड्रोजन पेरोक्साइड का उपयोग जो पुराने पेंटिंग होती है उसमें से रिस्टोर करने के लिए आता है। यानी क्या होगा, जो पुराने तेली चित्र होते हैं तो उसमें से अगर कलर को रिस्टोर करना है या उन पेंटिंग्स को रिस्टोर करना है तो उसमें हाइड्रोजन पेरोक्साइड, हाइड्रोजन पेरोक्साइड का फॉर्मूला क्या होता है? एच टू ओ टू। तो इस कंपोजिशन का उपयोग वहाँ पर किया जाता है। आज की वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, which of the following is a non metal that remains liquid at room temperature? निम्न में से कौन एक गैर धातु जो कमरे के ताप पर तरल रहता है? याद रखिएगा कौन सा पूछ रहा है, गैर धातु, नॉन मेटल पूछ रहा है, ठीक है, मेटल नहीं पूछ रहा है। मेटल कौन सा होता है? मरकरी, जबकि ये क्या पूछ रहा है? नॉन मेटल। तो पहला ऑप्शन है फॉस्फोरस, दूसरा ऑप्शन ब्रोमीन, तीसरा ऑप्शन क्लोरीन, चौथा ऑप्शन हीलियम। तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या होगा? Option number second, bromine, B R two, halogen है, हेलोजन फैमिली का मेंबर है ना, हेलोजन। तो ब्रोमीन एक ऐसी धातु है, अधातु है, अधातु तत्व है जो किस कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में पाया जाने वाला तत्व है। तो यहाँ पर हमने chemistry के 25 most important question answer को डिस्कस किया था। थैंक यू. वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए।